हेलो स्टूडेंट्स, यूनिवर्सिटी ने 30 अक्टूबर को एक नोटिस डाला है जिसमें ये बताया गया है कि जो एग्ज़ाम 26 तारीख को हुआ था, जो एग्ज़ाम 26 तारीख को हुआ था नॉलेज एंड करिकुलम में बहुत से बच्चों को प्रॉब्लम आई थी। कुछ बच्चों का पेपर अटैम्प्ट नहीं हुआ था, कुछ बच्चों का इंटरनेट कनेक्टिविटी की वजह से बीच में ही बंद हो गया था। तो उन बच्चों को की शिकायतों को देखते हुए यूनिवर्सिटी ने उनको एक चांस दिया गया है। जो पेपर 26 तारीख को हुआ था वो सेम पेपर 10 तारीख को फिर से लिया जाएगा। ये उन बच्चों के लिए है जो देना चाहते हैं। This is depends on the students only. जिस बच्चे को लगता है कि मेरा एग्ज़ाम अच्छा नहीं हुआ वो भी दे सकते हैं। जिस बच्चे को लगता है कि मेरा पेपर बीच में रुक गया था किसी प्रॉब्लम से तो वो भी दे सकते हैं। ये सभी बच्चों के लिए कंपलसरी नहीं है, ये आपके ऊपर डिपेंड कर है कि आप देना चाहते हैं नहीं देना चाहते। जिसका अच्छा नहीं हुआ वो भी दे सकते हैं। तो आपका ये वाला जो बच्चे दोनों ये पेपर देते हैं तो आपका ये पेपर कंसिडर किया जाएगा, ना कि पहले वाला। तो आप ध्यान से देखें कि आपका यदि 26 तारीख को जो पेपर हुआ था वो अच्छा हो गया है तो इसको देने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपको लगता है कि मेरा पहले वाला पेपर अच्छा नहीं हुआ तो वो इसको दे सकते हैं, उसके लिए एक फिर से चांस दिया गया है। और जिस बच्चे का पेपर हुआ ही नहीं कंप्लीट उसके लिए तो है ही बेनिफिट। ओके, तो बच्चे बार बार यही क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि सर ये नोटिस है, ये कंपलसरी है या नहीं है। तो मैं आपको फिर से बता देता हूँ कि ये कंपलसरी नहीं है। जिस बच्चे को ये लगता है कि मेरा पेपर अच्छा नहीं हुआ वो दे सकते हैं। जिस बच्चे को लगता है कि मेरा पेपर अच्छा हो गया था, मुझे ज़रूरत नहीं है, अच्छा स्कोर उसमें आ जाएंगे, अच्छे मार्क्स आएंगे, तो उसको ज़रूरत नहीं है देने की। ये उन्हीं बच्चों के लिए है जिसको प्रॉब्लम थी पेपर में, वो दे सकते हैं। जिसको लगता है कि पेपर अच्छा नहीं हुआ वो दे सकते हैं। ओके, ये पेपर 10 नवंबर को होगा, 3 बजे स्टार्ट होगा। आपके लॉगिन आईडी पासवर्ड सेम जो लॉगिन आईडी पासवर्ड आपको दी हुई है उसी से ओपन होगा। ओके, उसके सामने आपने क्लिक करना है और एग्जाम को स्टार्ट कर देना है। ओके स्टूडेंट्स, कोई आपको प्रॉब्लम है, कोई क्वेश्चन है तो आप मैसेज के थ्रू पूछ सकते हैं।